हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur channel पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज की क्लास में हम gk के Top 40 क्वेश्चंस कवर करेंगे जो आपकी आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक देखते रहिएगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। भारत में आंध्र प्रदेश राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार परमाणु बम कहाँ फेंका गया था? आंसर हो जाएगा हिरोशिमा पर। पहली बार परमाणु बम हिरोशिमा पर फेंका गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? आंसर हो जाएगा समताप मंडल में। समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु कौन था? आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिमल शब्द किससे संबंधित है? आंसर हो जाएगा ध्वनि से संबंधित है डेसिमल शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? आंसर हो जाएगा चंपा अंग महाजनपद की राजधानी थी। यह आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा केरल राज्य में शांत घाटी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनामी का मुख्य कारण क्या है? आंसर हो जाएगा समुद्री सतह पर भूकंप आना सुनामी का मुख्य कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आंसर हो जाएगा 8 राज्यों से। कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के लोग भारत नहीं घूम सकते? आंसर हो जाएगा उत्तर कोरिया के लोग भारत नहीं घूम सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग का युद्ध कब लड़ा गया था? आंसर हो जाएगा 261 ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया था?
आंसर हो जाएगा ग्यारह सौ बानवे में तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? आंसर हो जाएगा 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? आंसर हो जाएगा सत्रह सौ चौसठ को बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात की जीवन रेखा किस नदी को कहा जाता है? आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का तोता किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का अजगर किस देश को कहा जाता है? आंसर हो जाएगा चीन देश को एशिया का अजगर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक और नागार्जुन किसके दरबार की शोभा थे? आंसर हो जाएगा कनिष्क की। चरक और नागार्जुन कनिष्क के दरबार की शोभा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी? आंसर हो जाएगा कृष्ण शासकों ने बड़े पैमाने पर स्वर्ण मुद्राएं चलाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों के महान रेशम मार्ग किसने आरंभ कराया? आंसर हो जाएगा कनिष्क ने। कनिष्क ने भारतीयों के महान रेशम मार्ग आरंभ कराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज्य किया? आंसर हो जाएगा कण्व वंश ने। शुंग वंश के बाद भारत पर कण्व वंश ने राज्य किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? आंसर हो जाएगा पेन चाओ ने। चीनी जनरल थे, इन्होंने कनिष्क को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक के एक किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे? आंसर हो जाएगा कुषाण शासकों ने। कुषाण शासकों ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि किससे संबंधित है? आंसर हो जाएगा जैन धर्म से। तमिल का गौरव ग्रंथ जीवक चिंतामणि जैन धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजवंशों में किसका उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ? आंसर हो जाएगा कदम्ब राजवंश का उल्लेख संगम साहित्य में नहीं हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? आंसर हो जाएगा राणा कुंभा। राणा कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेन वंश का संस्थापक कौन था? आंसर हो जाएगा सामंत सेन सेन वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? आंसर हो जाएगा गोपाल पाल वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजयपाल संस्थापक थे। आंसर हो जाएगा अजमेर के संस्थापक अजयपाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? आंसर हो जाएगा धर्मपाल ने। धर्मपाल ने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा एक सौ तिरानवे। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या एक सौ तिरानवे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी पर। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? आंसर हो जाएगा चौथा। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में चौथा स्थान है और जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा करवाने का श्रेय किसे दिया जाता है? आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश को। कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाने का श्रेय इल्तुतमिश को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक कौन था? आंसर हो जाएगा मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल विरोधी कानून किस वर्ष पारित हुआ था? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पिचासी को दल बदल विरोधी कानून पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज निम्नलिखित में से किसका राजदूत था? आंसर हो जाएगा सेल्यूकस निकोटर का राजदूत था मेगस्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में चकबंदी किस वर्ष आरंभ की गई थी? आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन में उत्तर प्रदेश में चकबंदी आरंभ की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहर सुरंग कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में जवाहर सुरंग स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? आंसर हो जाएगा दूध से श्वेत क्रांति का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? आंसर हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप में सहारा मरुस्थल स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में हरा सूर्य दिखाई देता है? आंसर हो जाएगा नॉर्वे में। नॉर्वे देश में हरा सूर्य दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी धातु है जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? आंसर हो जाएगा सोडियम धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया महाद्वीप का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? आंसर हो जाएगा चीन एशिया महाद्वीप का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोणार्क सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा उड़ीसा राज्य में कोणार्क सूर्य मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सास बहू मंदिर कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा उदयपुर उदयपुर के नागदा में सास बहू का मंदिर स्थित है। ओके साथियों, यहाँ पर आपकी क्लास समाप्त होती है। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वीडियो पूरा देखने के लिए।